Subscribe to our channel Awaz TV and press the bell icon for updates.
अस्सलाम नाज़रीन, प्रोग्राम Jawab Khappy सां गॾु मां आहियां इम्तियाज़ मीर। गिलगित बल्तिस्तान के इलेक्शन गैर सरकारी नताइज तो इसमें बरतरी तहरीक इंसाफ जी है, मैदान मार लिया है और नून लीग ऐं पीपल्स पार्टी नतीजनि खे तस्लीम न आहे कयो। धांधली थी आहे ऐं धांधली करे इलेक्शन उनखे खटाए वियो आहे। क्या छा पीडीएम जो बयानियो मुस्तरद थियो आहे? मियाँ नवाज़ शरीफ जो बयानियो मुस्तरद थियो आहे ऐं उन सां गॾु कोरोना केसिस तमामु वधंदा था वञनि मुल्क जे अंदरि। ऐं अॼु मोहतरम जनाब वज़ीर आज़म pakistan जलसनि जुलूसनि ते पाबंदी हूंदी, लेकिन कारोबार खुलियल हूंदा, मस्जिद ऐं ॿियनि जॻहियुनि ते जेको एस ओ पीज़ खे फॉलो कंदा। ॻाल्हि पंहिंजे स्टूडियो में दावत ॾियां मोहतरम जनाब यासीन आज़ाद साहब, एडवोकेट यासीन सीनियर एडवोकेट आहिनि ऐं कंहिं तारुफ़ ऐं तारीफ़ जा मोहताज न आहिनि, पी एम एल एन जा रहनुमा आहिनि। सर मैं आपको welcome करता हूँ अपने शो।
Thank you sir.
उन सां गॾु नुसरत वाहिद साहब सीनियर सियासतदान है, पीटीआई की एम एन ए, मैं आपको welcome करता हूँ अपने शो। किस तरह एक तो कह रहा है कि मैंडेट चोरी हुआ है, बिलावल साहब कह रहे हैं, और नून लीग ने भी कहा है कि इन्होंने सब कुछ कर लिया, रियासती इदारों को भी इस्तेमाल किया, मशीनरी को भी इस्तेमाल किया, गवर्नमेंट को भी इस्तेमाल किया, फिर भी सिंपल मेजॉरिटी भी इनको न मिल सकी। क्या कहेंगे सर?
देखें, पहली बात यह है कि जीपी में अमूमन ये होता है जब ये इलेक्शन होते हैं तो जो मरकज़ी गवर्नमेंट होती है, गिलगित के लोग जो है ना अमूमन मरकज़ के साथ जाने की कोशिश करते हैं क्योंकि उनके मसले मसाइल बहुत ज़्यादा हैं। इस इलेक्शन में आपने देखा होगा कि पंजाब से भी पुलिस गई है, फ्रंटियर से भी पुलिस गई है, sindh से कोई पुलिस वहाँ नहीं गई है, बाकी जहाँ तीनों सूबों में इनकी हुकूमत है, पुलिस वहाँ से गई है वहाँ पे। अब ज़ाहिर है कि पुलिस की जो सूरत हाल है, जो उनका सुपीरियर ऑफिसर उनको जो डायरेक्शन देता है उसके मुताबिक मामलात को चलाते हैं। आपने एक तो ये देखा होगा कि मुझे वहाँ का इलेक्शन कमिश्नर बेबस इसलिए नज़र आया कि गवर्नमेंट के जो वज़ीर हैं या प्राइम मिनिस्टर है वो किसी इलेक्शन कंपेन में जाके पार्टिसिपेट नहीं कर सकते।
एम एन ए की हद तक तो अब चलें मामला चलता है, लेकिन सिटिंग मिनिस्टर जो है, जिस तरह अमीन गंडापुर कश्मीर अफेयर का मिनिस्टर है और वही जाके गिलगित में तकरीरें कर रहा है और चीफ इलेक्शन कमिश्नर उसको नहीं रोक रहा, और आप मनसूबों का ऐलान भी करते हैं, वो आपके सामने है। और जिस तरह की स्पीचेस अमीन गंडापुर ने गिलगित में की है या मरियम के ख़िलाफ़ जो रिमार्क्स उन्होंने दिए हैं, बिलावल के ख़िलाफ़ जो रिमार्क्स दिए हैं, मैं हैरान हूँ कि प्राइम मिनिस्टर ऑफ pakistan ने अपने वज़ीर को ये नहीं कहा कि किसी ख़ातून के मुतालिक जब हम कोई बात करते हैं तो हम कहते हैं हमारी माँ बहन है, उसके मुतालिक इस टाइप की बात नहीं की जा सकती।
बिलावल के खिलाफ,
तो एक मरकज़ के वज़ीर ने इस टाइप के रिमार्क्स दिए, किसी ने उससे ये नहीं पूछा कि आपने इस ख़ातून के मुतालिक जो रिमार्क्स दिए क्यों पास किए। दूसरा, अगर बिलावल के जलसों को देखें या मरियम नवाज़ के जलसों को देखें, इतने बड़े जलसे थे जिसका कोई अंदाज़ा नहीं है, उसको किसी जलसों के साथ कंपेयर नहीं किया जा सकता। अब सवाल ये पैदा होता है कि अपनी तमाम कोशिशों के बावजूद, चूँकि पूरी की पूरी एडमिनिस्ट्रेशन आपकी है, इलेक्शन कमिश्नर वायलेशन पे उसने कोई एक्शन नहीं लिया, खामोश रहा, पुलिस तीनों सूबों से आप लेकर गए, sindh से एक पुलिस वाला भी आप नहीं लेके गए, चूँकि यहाँ से अगर कोई पुलिस वाला जाता तो वो डिफरेंट वे में डील करता, यहाँ के हिसाब से करता वो। तो अब रिज़ल्ट मुरत्तब करने में कल हमारे sindh हाई कोर्ट में भी इस टाइप का एक इलेक्शन हुआ, जिस तरह मोहरें लगी हैं वो तो अपनी जगह पे हैं। और पहली दफ़ा हमारे अनवर मंसूर साहब के मुतल्लिक जो कुछ हुआ बार के अंदर, मैं उसको इस प्रोग्राम के हवाले से नहीं बताना चाहता। अब क्वेश्चन ये है कि पूरी ताकत के बावजूद, पूरी ताकत के बावजूद पीटीआई ने बड़ी मुश्किल से सात या आठ सीटें ली और सात सीटें इंडिपेंडेंट ले गया सात। अब सवाल ये पैदा होता है कि वो जो इंडिपेंडेंट लोग हैं, आपने एक दफ़ा फिर जिस तरह पंजाब में दुकान खोली थी गवर्नमेंट बनाने के लिए, तो इंडिपेंडेंट लोगों का अब कल फिर एक दफ़ा गिलगित के एरिए में जो है ना दुकान लगेगी, उनकी ख़रीदो फरोख्त होगी और जो आज़ाद उम्मीदवार आए उनके साथ मिलकर हुकूमत बनाने में आपको बड़ी आसानी हो जाए।
सर आपके बयानिए का क्या हुआ? मियां साहब के बयानिए का मुस्तरद हुआ, नाकाम हुआ? पीडीएम के बयानिए का क्या हुआ सर?
पीडीएम के बयानिए का जहाँ तक गिलगित के हवाले से है, मैंने जैसे शुरू में ये बात कही है, बिल्कुल क्लियर अल्फाज में कही कि वहाँ का एक दस्तूर यह है कि जो फेडरल गवर्नमेंट होती है उसके साथ लोग जाने की कोशिश करते हैं। जिस अंदाज़ में 2015 में मुस्लिम लीग नून के साथ गए, उससे पहले पीपल्स पार्टी के साथ गए, उस अंदाज़ में वो पीटीआई के साथ लोग नहीं गए, नहीं गए। पीटीआई ने कोशिश तो ये ज़रूर की है कि पूरे चौदह चुके चौदह आदमी आ जाएं ताकि किसी से उनको मदद की ज़रूरत ना पड़े। अब तो पीटीआई को इस बात का अंदाज़ा है कि वो सात आठ आदमी अगर हमारे साथ आके मिलेंगे तो फिर एटीएम की बात होगी कि वो कौन सा एटीएम है। जहांगीर तरीन साहब वापस आ गए हैं, वो एटीएम के तौर पर इस्तेमाल होते हैं या कोई और होता है, ये तो बात की बात है।
ठीक है मैडम, रिया जिस तरह अपोजिशन के रियासती इदारों को इस्तेमाल किया, मशीनरी को इस्तेमाल किया, वुज़रा को इस्तेमाल किया गया, सब कुछ चीज़ें की, फिर भी आपको तकरीबन उतनी सीट्स नहीं मिली। सात आठ तक अभी तक आपको मिली है। तकरीबन पीपल्स पार्टी का जब दौर था 2008-2009, उनको तकरीबन तेरह सीट्स मिली थी, उनकी हुकूमत बनी। 2014-15 में नून लीग की गवर्नमेंट बनी, उनको 14 सीट्स मिली थी। आपको सात आठ मिली हैं। वहां जिनकी भी गवर्नमेंट फेडरल गवर्नमेंट होती है उनकी वहां गवर्नमेंट मिलती है, फिर भी आपने सब कुछ सिंपल मेजॉरिटी भी आपको नहीं मिली।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया इम्तियाज़ साहब। ये क्या प्रूफ कर रहा है कि पहले बेईमानी हुई है और अब बिल्कुल फेयर इलेक्शन हुए कि जितने लोगों ने वोट देना था हमें उन, उतने लोगों ने दिया, उनको फोर्स नहीं किया गया, उनको गिनती गलत नहीं की गई, कुछ और नहीं किया गया, जो सारे रिसोर्सेज होते हैं वो नहीं उस तरह इस्तेमाल किए गए। अगर ऐसा होता कि हम लोग बेईमानी कर रहे होते, अगर ऐसा होता कि हम लोग कोई वोट चोरी कर रहे होते, तो हमारी इतनी सीटें भी नहीं होती या हमारी इससे बहुत ज़्यादा सीटें होती।
कह रहे मैंडेट चोरी हुआ, मैंडेट चोराया गया, बिलावल साहब करें।
ये तो ये तो बिल्कुल बिल्कुल एन शुरू में ये तो खान साहब देखें, प्राइम मिनिस्टर
आपको तो आपको तो कैंडिडेट भी नहीं थे वहां, ये तो नून लीग के कैंडिडेट आपकी तरफ आए,
तो आए तो आए हैं, जाहिर है।
ये लोटा पार्टी वहां हमने बनाई वहां।
हाँ, जो मर्जी है, लोटा पार्टी है या जो भी है, बात यह है कि नून लीग से लोग भागे क्यों हैं? सिर्फ उनके बयानिया की वजह से। जब आप अपनी फ़ौज को, जो कि इस मुल्क को संभाल के खड़ी हुई है, उसके ख़िलाफ़ जब आप बात करेंगे, जो आपके लिए जंगें लड़ती है, जो आपके लिए कुर्बानियाँ देती है हर तरह की, चाहे वो karachi का अमन अमान बहाल करना है, चाहे वो फाटा में जो कुछ हो रहा है उसका करना है, चाहे स्वात में, उस हर जगह फ़ौज आगे है, फ़ौज काम कर रही है। उसको जब आप बुरा भला कहेंगे, जब उनके मुतालिक आप दूसरे लोगों से बात करेंगे, तो मुझे बताएं आवाम किस तरह उनको वोट देगी? वो जितना मर्जी
मैडम ना एक सवाल, एक सवाल, ना आपकी पार्टी, ना आपके लोग, ना आपका प्रोग्राम, ना आपकी कारकर्दगी, तो लोगों ने वोट कैसे दिया?
वोट ऐसे दिया कि उनको पता है कि इस वक्त जो प्राइम मिनिस्टर है ना वो चोर है, ना वो पैसा कमा के कहीं बाहर अपनी जायदादें बना रहा है, जो कुछ भी कर रहा है अच्छा बुरा वो इस मुल्क के लिए ही कर रहा है और इस मुल्क को ही बेहतर बनाने की कोशिश कर रहा है, क्योंकि जो हालात उसे मिले उसको लेके चलना किसी आम आदमी के बस की बात नहीं थी। वो बेईमानी करता, वो चोरी करता, वो पैसे बाहर भेजता तो आप सौ तरह के इल्ज़ाम लगा देते। लेकिन इस वक्त आप देखें कि नौ सीटें या दस सीटें उसने ली हैं, वो क्यों? वो चाहते तो वो सारी सीटें ले सकते थे, बेईमानी ही करवानी थी ना, तो बेईमानी करवा लेते। तो इसका मतलब ये है कि बेईमानी नहीं हुई है,
आप कह रही हैं चलो इसके इस आपके कहने के मुताबिक आपका वजीर आजम चोर नहीं है, बेईमान नहीं है, आपके कहने के मुताबिक जो उनके साथ बैठे हैं वो बेईमान नहीं है।
बिल्कुल नहीं है, बिल्कुल बिल्कुल। उनकी तो कोई भी कसम नहीं खा सकता, मैं अपने बेटे की कसम नहीं खा सकती, आप कैसे किसी और की कसम खाएंगे?
न न न न न न न न न वो आपके कैप्टन चोर नहीं है, उनकी टीम चोर है, वो पैसे बना रही है।
नहीं, मैं ये भी नहीं कह रही, मैं ये भी नहीं कह रही, मैं ये भी नहीं कह रही, देखिए
तो तो कैसे? उनके ऊपर केसेस नहीं है जो उनके साथ लोग बैठे, उन्होंने पैसे नहीं बनाए।
केसेस तो हैं, देखिए केसेस तो हैं कि आमिर कियानी के ऊपर एक इतना सा प्रूफ नहीं मिल सका है करप्शन का।
आमिर कियानी जैसे लोग जो थे, क्या न उसको वजारत क्यों वापस ली गई?
जी लोगों ने इसलिए वापस ली कि उनके ऊपर लोग इल्ज़ाम लगा रहे थे, लेकिन प्रूफ एक भी नहीं मिला। और उन इसलिए कि एक ऐसा आदमी ले आए जिसके ऊपर इल्ज़ाम ना हो।
तो वजारत क्यों वापस ली गई?
आमिर कियानी के ऊपर इल्ज़ाम लगा लेकिन प्रूफ एक पैसे का नहीं मिला।
तो फिर तो वजारत वापस देनी चाहिए थी।
मैं उन लोगों को जान नहीं, उनको नहीं देनी चाहिए थी, किसी और को ही देनी चाहिए थी। उनको वो चीज़ दे दी जिसका वजारत के साथ
ये सबसे बड़ी दलील नहीं है। देखें, एक एक मुझे आप बताएं, एक मुझे बताएं, खुसरो बख्तियार के ऊपर भी इल्जाम था ना, उसको तो और अच्छी वजारत दी गई, फिर उसको वापस कर देते, नहीं देते वजारत।
नहीं, मैं खुसरो बख्तियार को नहीं जानती हूँ, मुझे इतना ज़्यादा उनके बारे में इल्म नहीं है, वो दूसरी पार्टी से शायद आए हुए हैं। लेकिन आमिर आमिर कियानी, उनके ऊपर जो इल्ज़ाम था वो ये था कि कमीशन नहीं था उनके ऊपर था, अपने लोग भर्ती किए हैं उन्होंने।
फिर आशिक अवान से वापस ली गई, उसके ऊपर क्या क्या इल्जाम नहीं थे? कमीशन का भी इल्जाम था, था ना, था ना, फिर उनको क्यों वजारत दी गई?
हाँ बिल्कुल था। देखिए अब हमारे पास
वफाक में नाकाम, पंजाब में वजारत दी गई।
इसलिए कि वो अच्छा बोल लेती हैं, बोलती अच्छा है वो।
<laughs> मेरिट ये है मैडम, अच्छा बोलना मेरिट है, कारकर्दगी मेरिट, अच्छा बोलना।
हाँ बिल्कुल, वो इंफॉर्मेशन नहीं, वो क्या कार इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी क्या कारकर्दगी है, कोई मंसूबे के ऊपर तो अमल नहीं, नहीं वहाँ पे वहाँ पे वहाँ पे वो कामयाब नहीं थी, यहाँ पे वो कामयाब होंगी होंगी।
तो फिर मरकज से वापस नहीं करना चाहिए था। मरकज पंजाब में अच्छा बोल रही, मरकज में अच्छा नहीं बोल।
अभी मैं नहीं कह रही कि हो गई हैं वो।
सर, इमरान खान साहब को लोगों ने इसलिए वोट दिया है कि एक ईमानदार है, पैसा नहीं बना रहे, करप्ट नहीं है।
हाँ।
लेकिन मैडम करेंगे टीम में हैं लोग ऐसे, सब कुछ है, उनके लिए वो नहीं करे। ब्रेक का टाइम हो गया, ब्रेक के बाद यासीन आजाद साहब।